अब तेरी तो और मारो भाई से एक प्रेट में रस्ती नहीं को रहे तो तुम सबको रस्ती बलत का दो अब गलती होगी वाफ करते हो गजा गठे किसे उठा कर लिकर आया मुझे किटनाप क्यों किया गजा ये पहले दिन से मुझे चलता है मुझे रास्ते से हटाने की कोशिश कर रहा है तुम नारायन मूर्ती के घर पर गए थे हाँ सुरिया ये वही ऑफिसर है जिसके हमें साइन लेने कौन से मूर्ती के बात कर रहे है सिटी प्लैनर नारायन मूर्ती कोई कंफ्यूजन नहीं है और जो सामदाम दंड भेट ट्राय किया वो नारायन मूर्ती के लिए एक आफिसर ने कंस्ट्रक्शन रुकवा दिया उसी का टेंशन है मुझे मिनिस्टर ने हर तरह से उसे मनाने की कोशिच के पर जब वो नहीं माना तो उसे डराने के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचे दिखो हर बड़े ओफिसर का एक सीनियर ओफिसर जरूर होता है अपने बेटे को बचाने के लिए वोन पेपर्स पर साइन्स जरूर करें मैं अपने पपा के खिलाफ साज़िश कर रहा था नारायन मूर्ती तेरे पापा है गल्ती हो गई बहुत बड़ी गल्ती हो गई दोस्त की मदद करने किया जिस ने पापा की जान बचाई थी पर मैंने पापा की जिन्दगी खत्रे में ढाल दी हमेशा सबसे कहता था मेरे बापा सबसे अच्छे य गेंस्यो maggot लेटा अपने पापा को इस हालत में देखकर कैसा महसूस करता है इतनी छोटी सी बात को क्यों समझ नहीं पाद सूर्या आति असके असके ट्ब में अश्युन करें कि स्य को खच्थू उसके लिए मुझे बहुत अफ्सोस सब्ट हो जाव Are फाइल पर एक साइन लेकर आओ जाओ पापा का उसे भूलना इंप उसे बिस हो रही है तुम्हारे लिए अपनी जान भी दे दूँगा लेकिन वो नहीं होगा मुझे तेरी जान नहीं चाहिए मुझे सिर्फ उनके साइन चाहिए मैं 25 सालों से पापा को जानता हूँ तुम उन्हें नहीं जानते भूल जाओ ऐसे कैसे भूल जाओ 300 करोड की प्रोपरटी है साइन तो करवा के ही रहूंगा चाहिए प्यार से या जबरदस्ती से मुझे साइन चाहिए नहीं होगा तीन सो करोड की प्रापरटी हो या तीन हजार करोड की कोई फार्क नहीं पड़ता पपा ने मना कर दिया तो वो काम कभी नहीं होगा कभी नहीं गजा भाई से उची आवाज में बत करता है ये गजा तुझे फोकड की दारू पिलाता है इसलिए तु इससे प्यार करता है तो सोच जिन्दगी देने वाले बाप से मैं कितना प्यार करता हूँ जिन्दा तपनात हूँगा तुझे भूल जा मैटर यहीं क्लोस कर दे मैटे को किड्नाप करेंगे तो बाप जख मार के साइन करेंगे यह तु नहीं कहा था इसके हाथ पैर थोड़के रस्ती से बांदो शाले को मुझे मार काने का शॉक नहीं है सूर्या की क्रोध की अगनी में जिस जिसको जलना है मेरे सामने आ जाए झाल। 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 ठों रिंद तों पर RH Deaf क्यों फिंद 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 बयादक टुब पादक टुँ जोन पादक अ को जड़刑 कि भादक ुझ अ कर दोन पादक यह व्सुरया भादक अादक प्रहुख प्रहुख प्रहुछ कि अज़िए अज़िए और मार तू अकेला इंज्ट जैसे 100 गुंडों को मार सकता है लेकिन उसे चुब भी नहीं सकता है गूलिंग पाटी का मिनिस्टर है वो फाइफ टाइम विनिंग एमिले शिवलिंगम राजप्पा अगर मैं तेरे पापा से साइन नहीं भी करवा पाया तो वो मुझे ऐसे दस क्रिमिनल को खड़ा कर देगा शहर के हर क्रिमिनल को कांट्राक्ट देता रहेगा जब तक कोई व पार्टी और गवर्मेंटों से सपोर्ट हो चाहे कोई भी पापा की जान का दुश्मन बने अपनी जान दे कर उनकी हिफासत करूँगा क्या वो मिनिस्टर एक साइन के लिए अपनी जान दे सकता है जाके बता दे उसे आज के बाद किसी भी वजह से किसी भी इनसान ने उन्हें मारने की कोशिश तो दूर उनकी तरफ कदम भी बढ़ाया ना तो मार दूँगा उसे ये नारायन मूर्थी के बेटे सूरिया का व पप पपपा है वो मेरे तो कि अब आगे अब तक हो मिनिस्टर बना नहीं हो अब है जीजा जी पेसिडेंट का फुल सपोर्ट है आपको सत्ता के गलियारों में बस एक आप ही की तचर्चा है यह आपके लिए गिफ्ट है दिल्ली से पांचसो करोड का टेंडर मैंने तुम्हें दिलवा दिया अनि तुम अला धाला कजी गाड़ी चिपको तो है कार के अंदर पचास करोड का बैक भी है साथ तुम जाओ नार मैं यहां से सीधे पार्टी आफ ही जाओगा है डियान रखना गाड़ी की किमत पचास करोड तस लाख रुपए हैं हां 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 कोई विश्वास नहीं करेगा कि कार में पचास करोड रखे हैं हां यह में तो टाइम है यह पानी के फुग्या क्यों भैक रहा है यह होदी नहीं खेर रहा है कुछ तो लोटा जरूर है यह पारी नहीं है पेट्रोल है अब मर्दा करें चलो खूल अब अब बच गया वरना हमारा तो तंदूरी बन जाता किसी का बच गया तो जीजाची भी हमें जिद्धा जला देगे लेक कमबक तो लाइक निकालो जल्दी से जल्दी करो देखो बॉस मैंने बाइक को बचा लिया तकला इतना बड़ा है अकल बिलकुल नहीं पनास करोड घ्योन गया को रोधा तो कैसा दिखता था काला डिजाइनर जैकेट मस्त काली बाइक क्या इंट्री थी बॉस इंट्री आधी की तरह आया और तूफान की तरह चला गया मिनिस्टर से मिला है नहीं अभी नहीं मिनिस्टर साब टेंशन में है मैं ही वो टेंशन हो यह लीजिया आपके पचास करोड रुपे हैं मैंने ही लूटे थे अमुकी दे है बेसोने सर कौन है रदू इतने लोगों के सामने बात नहीं कर पाऊंगा बटला तो बली भाई का आदम है जिसकी सौ एकड की जमिन में नहीं सर तो तुस पटेल का आदम है जिसको एक टेंडर के लिए मैंने टपका दिया है नहीं सर तो तुस रगुराम गैंस्टर का रिष्टेदार सर मैं इन में से कोई नहीं मैं एक मिडल क्लास गवर्मेंट एम्प्लॉई का बेटा हूँ नारायन मूर्थी का सर मैं अपने बारे में आपको कुछ बताना चाहता हूँ दुनिया का हर बेटा अपने पापा से थोड़ा सा डरता है उनकी इजद करता है उनसे प्यार करता है लेकिन मैं अपने पापा के लिए पागल हूँ इतना पागल हूँ कि मेरे पापा की जान बचाने पर मैंने एक गैंग्स्टर से दोस्ती कर ली आप ही का आदमी है कचा जब उसने मुझसे पेपर साइन करवाने की बात की तो मैंने साफ इंकार कर दिया उसने कहा आप नहीं मानेंगे तो आपसे मिलने चला है सर सोसाइटी के ज्यादा तर लोग पैसा, पावर और प्रेस्टीज के पीछे भागते हैं आप भी उन में से एक हैं लेकिन मेरे पापा इमानदारी के लिए चीते हैं पूरे करियर में उन्होंने कभी किसी से रिश्वत नहीं ली, सर एक गवर्मेंट एमप्लोई को ऐसा रेकॉर्ड मेंटेन करना बहुत मुश्किल होता है, पर उनके लिए नहीं एक अरब पती होते होए भी अगर आपको पचास करोड खोने का इतना ज्यादा दुख हुआ, तो वो अपना स्वाभिमान और उमर भर कमाई हुई इज़त कैसे खो सकते हैं वो भी एक छोटे से साइन के लिए, ये तो नाइन साफी है ना मेरे पापा 15 दिन में रिटार होने वाले हैं, उन्हें खुशी-खुशी रिटार होने दीजिए, फिर जो करना है कीजिए, यही बात बताने के लिए आपसे मिलना चाहता था, किसी मिडल क्लास आदमी को आपकी अपोइंट्मेंट लेना मुश्किल होता है, इसलिए ये सब करना पड़ा, प्लीस त्राइटो अंडिस्टांड, मैं चलता हूं सर, आप बड़े मिनिस्टर है, बेस ही जाओ ये गुंडे पैसों के लिए आपकी हिफाज़त कर रहे हैं, लेकिन मेरे पपा की हिफाज़त के लिए, मैं अकिला ही काफी हूँ, इन से खतरनाख हूँ और आपसे भी लगता है मेरी बात आपके खोपड़ी में नहीं गुसी, आखरी बार समझाता हूँ अगर मेरे पपा खोश तो मैं भी खोश, ये थी परसनल बात, इसे भूल जाएए अगर मैं खोश रहूँगा तो आप भी खोश रहेंगे ये आपके इंटरेस्ट की बात है, इसे मत भूलना